बिस्मिल्ला रह्मान जरहीं जी मेरे प्यारे बचो अभी हम डिसस करना जा रहे हैं अभी हम ड्राइब करते हैं कि कॉश्चन पहले सुनें कॉश्चन लिखा होगा है ड्राइब दा एक्स्पेशन फार व्रेलास्टी अफूब डिस्क एंड सफेर at the bottom of the inclined plane हम bottom पे हमने देखें let's suppose यहां देखे एक inclined plane प्राइं परोगने अब यहाँ पे अपने hoop यहाँ पर hoop था यहाँ पे इसको hoop downward move करेगा तो इसकी velocity यह pattern क्या होगी सेम ऐसे ही हम velocity find करेंगे सफेर की ऐसी ही हम velocity find करेंगे डिस्क की यह सॉलेट सिरंडर की विलास्टी फैन करेंगे फिर हम इने विलास्टी वो कंपेर करेंगे एक आपस हमें रिजल्ट क्या है वह हमारा अला को शर्रिया और देखिए अब फॉद एंपल जब हूप यहां पर है तो यह हूप रोटेट भी करेंगा जब नीशे मेरे पास यह लेस्ट और मेरे पास यह एक बुक है यह इसका मतलब क्या हुआ कि जब हूप मूव करेगा तो इसकी जो ट्रांसेट भी होगी और रोटेट भी करेंगे और जब आड़ी ऊपर से नीशे आती तो हम क्या बोलते हैं लॉस्ट इंप्रोटेंशन एनर्दी गेन और कनाट меньше और यहां बेर कनाट्ड़ नर्जी दो टाइपस की है के ट्रांसलेट भी कर रही और और रोटेट भी खर安नुर तो हम लास कंड़र्शन आफ इनर्जी यह इसकी कोश्की करते हैं अब देखें अब सीमील अबलियो आप इसको… लिख सकते हैं जब भूप POTENTIAL ENERGY is equal to gain in kinetic energy Translational plus kinetic energy Rotational क्वें 되게 हूँ आप अब इसकी वाली बुट करें आप देखिए इसको मैं यहां लिख लेता हूँ अब क्या लेखिनगे potential energy mgh होते है is equal to translational kinetic energy का क्या फामूल है half m v square plus rotational kinetic energy का फामूला भी हमने proof किये इस hoop का फामूला था वो भी half m v square यह भी हमने proof किया था इस परे लेक्चर में कि यह hoop की kinetic energy है rotational अब जस इसको simplify कर लें अब यहां देखें half m v square यहां से common आ रहा है तो अब क्या इसको लिखेंगे mgh is equal to mv square half plus half इसको add करें equal to one बन जा तो है लेने के बाद तो यह रल्ट बनेगा mgh is equal to mv square अब यहां देखें बो साइट से math simple है इसको cancel out करें तो इसको आप यू लिख सकते हैं v square is equal to gh तो square कैसे खत्म होगा square root लेने से both side both side square root लें taken square root on both side on both side तो रल्ट बन जाता है velocity of the hoop इसको आप hoop हमने suppose किया हो रहा है तो यहाँ आप hoop लिखें vh is equal to क्या बने गया under root gh तो यह हम आपने velocity calculate की किसकी hoop की find की तो यहाँ से इसको आप देख सकते है कि जो velocity है velocity of hoop किसकी directly proportional है height के scale root के directly proportional है यह general formula हमने पहले भी drive कर चुके है कि जो velocity है जब भी falling downward होती है उसका formula scale root of height के directly proportional ही बनता है अब हम similarly हम this की velocity find करेंगे अब ही हम इसी तरह same to same जैसे हमने velocity find की हमने hoop की अब हम velocity find करने जा रहे हैं डिस्क की similar लिए हम find करेंगे सफेर की अब उसका भी same concept है जहां पर hoop था अब यहांप हम डिस्क कर रखेंगे और जब डिस्क डाउंवर्ड मूव करेगी same concept उसका भी होगा जब डिस्क डाउंवर्ड मूव करेगी तो उसमें भी दो इनर्जी में चीज़े गाएगी lost and potential energy gain and kinetic energy translational and kinetic energy rotational same concept उसका भी होगा उसकी हम इसी डागराम को स्पोस कर लेते हैं उसको मैं रेस नहीं करता अब यहां इसको लिखने हैं आप बलो velocity velocity of disk यह इसको लिखेंगे solid cylinder अब इसी मिदा री चले हैं इसकी हम फिर से डागराम बना लेते हैं यह inclined plane है inclined plane में से उसी तरह यह इसकी vertical height इसको अब edge suppose कर लें अब यहां पे यहां पे disk है अब disk downward move कर रही है उसी तरह से जैसे हो hook move कर रहा था जब disk downward move कर रही है तो अब bottom पे तो यहां पे velocity of disk find करना जाएंगे हम करना चाहेंगे जैसे हमने velocity of hook find की अब यहां bottom पे velocity of disk find करेंगे इसका भी सेम वही concept है जब disk ऊपस नीचे आएगी तो इसका लास होगा और kinetic अर्जी में इसके gain होगा देगे kinetic energy फिर दोग टाइप के होगी है translational be or rotational be जैसे मैं भी example देसे में जाया था कि जब आटी ऊपस नीजा रही है रोटेट भी कर रही है और translate भी कर रही है अब फिर से हम यूज़ करेंगे law of connection of energy कि lost in potential energy is equal to gain in kinetic energy translational plus kinetic energy rotational अब इसकी वर just value put करें तो what is formula potential energy MGH what is gain in kinetic energy translational इसका basic formula है half MV square और यह formula बढ़ने बच्चा हमने अभी proof किया है कि हम पहले proof कर चुके हैं इसका फामुला आपको अभी proof किया अपने 1 by 4 MV square अब सिमिदे यहाँ से MV square कामल लेजी दीजी आप लो MGH is equal to MV square कामल ले 1 by 2 2 plus 1 by 4 इसका calcium ले ले और just simple simplify scope कर ले तो यह बनेगा MGH is equal to MV square इसका जाब calcium लेंगे तो यह दल्ट में बच्चो बन जाता है 2 plus 1 अब यहाँ देखें इस मैस को आफ साथ cancel भी cancel out भी कर सकते हैं तो यह क्या बने हाँ बस GH is equal to V square into 3 by 4 हमने velocity find करनी है 4 को वहाँ shift कर दें yes को वहाँ जागे डिवाइड कर दें तो result बन जाता है 4GH divided by 3 is equal to velocity square यह velocity of disk है तो इसको हम यू लेख सकते हैं यहाँ देखें velocity of disk square is equal to हम क्या लेखेंगे 4GH over 3 square root both sides कर लें फिर उसी तरह इसका भी square root लें उस both sides तो velocity of disk के में रच्चो बन जाती है square root 4GH H over 3 तो यह हमने velocity find की velocity of the disk at the bottom तो वो हमारा बात का कॉशन है कि कौन सी velocity ज्यादा है और क्यों ज्यादा है वो हम बात बेडिस्स करेंगे यहाँ जिस्त हम velocity का expression describe करना जा रहे थे यह velocity of hoop है और यह velocity of disk है अब हम velocity of क्या find करेंगे हम velocity of find करेंगे sphere उसका भी same concept है same उसका method है उसमें कुई changing नहीं है अब इसको बहले हम raise कर लेते हैं जी अब देखें अब हम velocity of sphere stand करना चाहेंगे इसको मैं raise नहीं करता है मैं इसको इसकी just हम change कर लेंगे इसको अब पहले हम लिखें velocity of hoop sorry velocity of sphere इसको गैगुरेट करनें अब देखें हम यहाँ suppose कर रहे है कि यहाँ पे sphere है और यह इसकी velocity है velocity of sphere को vs से हम denote कर दें यह हमने find करना है bottom के उपर same उसी तरह sphere top से bottom move कर रहा है यह translate भी करेगा rotate भी करेगा तो फिर हम उसी तरह लिखेंगे using love conservation of energy conservation of energy तो मेरे बच्चों रजल्ट यह same वही concept है तो हम लिखेंगे loss in potential energy is equal to gain in kinetic energy translational plus kinetic energy rotational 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 इसकी अब सेम वही इसकी value पूट करें what is potential energy mgh what is gain in translational kinetic energy same वही formula है जो basic formula हाफ mv square what is rotational energy of sphere यह भी आपने find किया इसकी value आपने find की थी 1 by 5 mv square अब हम क्या करेंगे same style mv square common लें फिर scalp लें mass वो side cancel करें और velocity को find कर सकते हैं जैसे आपने वहाँ find की तो इसका हम simplify कर लेते हैं mv square यहाँ से common लेजिए 1 over 2 plus 1 by 5 scalp लें similarly इस mass को अब यहाँ भी cancel कर सकते हैं gh is equal to v square scalp 10 आ रहे तो 5 plus 2 gh is equal to v square into 7 over 10 अब में velocity square है यह वहाँ पूर्ट लेंगे डिवाइड हो जागी तो velocity square में बचो क्या बनेगा इसका अब यू लेख सकते हैं 10 divided by 7 gh फिर square है हम square root लेना पड़े का both side तो square root लें बहु साइड तो velocity square क्या बन जाता है मैं वहाँ उसकी raise कर लेता हूँ उपर यहाँ लेक लेते हैं तो अब इसको यहाँ इसकी value put करें square फिर से में दुबार लेक लेते हैं v square क्या बनेगा 10 over 7 gh square root on both side square root on both side तो मेरे बच्चों बन जाता है 10 divided by 7 gh hole under root इस velocity को हम लिख सकते हैं velocity of the sphere यह हम ने velocity of the sphere फायंड की तो इसमें देखें सब velocity में एक चीज common है आपने common कहा देखा आपने कि हूप की विलास्टी थी मैं दुआ उसके लिखता हूँ में velocity of hoop क्या थी gh under root velocity of disk में बच्चों क्या थी 4 over 3 gh under root तो अब सब में देखें जो सब में जो velocity sphere है यह भी square root of height के directly proportion है hoop यह भी square root of height के directly proportion है disk भी square root of height के directly proportion है तो इसका मतलब क्या हुआ कि velocity में एक चीज common है हम height को chain करेंगे तो हम इसकी velocity को chain कर सकते हैं इससे बाकी relevant question हम बार में distance करेंगे यह मारा आज के lecture सा जो हमने velocity fan की sphere की disk की and hoop की